यह जी तैयार कंडिशन में है यह डाई इन ने फिट करी विया है माल मेल्टों के नीचे आ रहा है माल में डाई बंद कर दी जाएगी लोग लगा दिया जाएगा इसमें और इसमें हवा का सिस्टम भी होता है हवा से यह असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हूँ आपका हो शाही नसीर और आज एक और वीडियो आपके खित्मत में लेकर हादिर वहाँ तो यह बच्चों के खिलोने बन रहे हैं उसकी मेकिंग है तो अभी देख रहते हैं यह खिलोने किस तरह बना रहे हैं तो तेली टाइम्स हाए कि बगैर देखते हैं कि कैसे काम हो रहा है यहां पर अधर दाना पड़ा हुआ है इनका राव मट्री के हल है कि अधर बाई ने कुपे के अंदर डाल दी है माल माल मेल्ट होके यहां से आजेगा इसमें यह आग जल रही है और दाना मेल्ट होके यह इस तरह आएगा यह प्लास्टिक के घोड़े की मेकिंग है यह यह वही गोड़े हैं जिसमें हम भी बज़पन में बैठे हुएं तो आज इसको देखा हैं हमने किस तरह बनता है यह और कितने हातों से गुजर के यह फिट जाके एक गोड़ा त्य कर रहा हैं आपर फैक्ट्री है यह चीज की और यह पूरे तकरीबन पाकिस्तान में इनकी सुप्लाई जाती है गुजरामाला लहोर कराची सेंद सब जगा रहे हैं कि सब जगा कर मारी सुप्लाई जाती है अब जाती फैन लगाया किया तके माल ठंटा हो जाए जबी से जबी सॉफ्ट है नरब है यह टाइट परीव है माल पैल्ट होके नीचे आ रहा है पाद में टाइब बंद कर दी जाएगी लॉक लगा दिया जाएगा इसमें पर इसमें हवा का सिस्टम भी होता है हवा से यह हावा से फुल जाएगा जैसे हम चालेज जमीन पर लगेगा साथ ही बंद कर दें गारता है यह यह है कितनी देर में एक पीज निकलता है? दो मिन दो मिनट में दो मिनट में यह फंके से अपनी यह ठंडा हो जाएगा साथ साथ और भाई यह कटिंग कर देंगे कर दो के इं बजन यह क्या तियार हो रहा है पाइया तियार हो रहे है पाइया तियार हो रहे है पोड़े के जी इए अजिए वील राड है यहां वील रॉड़ है यह वील रॉड़ अगाट अजिए आप जाव जेवर परनाते हो गोड़े को कि अगी कि यह जली हो और ठीट आप मार्ग करों हैं कि अग लग जंग जिए जिताया है कि अगा जिए कि अपैंड़ा भी आपिए बादाल अजय रहे काथी है जी इसके काथी कोड़ाइकी यार पूर्श कुछ आपको दिखा रहते हैं यह जी तैयार कंडिशन में है काठी भी लग चुकी है आके सारा जेवर भी पहन ली है पर यह भी लग चुकी है पर यह राड है जो यहां पर फिट होगा इसके आगे तो यह थी आज की मारी वीडियो अपने होस शाही नसीर को दीजिए पिजाज़ दुआओं में याद रखिएगा मिलते हैं आपसे को नेक्स वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो को मेरी लाइक कर दीजिएगा प्लीज अलाहाफिर